आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
थाना जगदीशपुरा क्षेत्र के बोदला अस्पताल के सामने पाइपलाइन लीकेज के चलते सड़क के बीचों बीच बड़ा गड्ढा हो जाने से आए दिन हादसे हो रहे हैं। अधिकारियों को कई बार शिकायत करने के बावजूद मामले को संज्ञान में नहीं लिया गया। ऐसे में आए दिन हो रहे हादसों को देखते हुए संबंधित अधिकारियों को किसी बड़े हादसे का इंतजार है। थाना जगदीशपुरा क्षेत्र के बोदला मारुति रोड स्थित बोदला हॉस्पिटल के सामने पाइपलाइन लीकेज के चलते हजारों लीटर गंगा जल बर्बाद हो रहा है। कई सालों से चली आ रही पाइपलाइन लीकेज की समस्या होने की वजह से गंगा जल तो बर्बाद होता ही है, साथ ही पाइपलाइन लीकेज के चलते सड़क के पीछे बड़े गड्ढे हो जाने से आए दिन हादसे होते रहते हैं। क्षेत्रीय लोगों का कहना है कि पिछले कई सालों से पाइपलाइन लीकेज होने के चलते सड़क के बीचों बीच गहरे गड्ढे हो गए हैं, जिसके कारण सड़क पर चलने वाले वाहन आए दिन गड्ढे में जाकर डिवाइडर से जा टकराते हैं।
ये करीब पाँच छः महीने से बह रहा है। बहता है, रुक जाता है, करीब चार पाँच दिन रुक रुका रहेगा, फिर बहने लगता है। और इतना बहता है कि नाले जो है बिल्कुल साफ़ हो जाते हैं। जो जो गंदगी इस समय दिख रही है ना, ये बिल्कुल वाइट पानी दिखने लगता है।
ऐसे में ताजनगरी में एक एक बूंद पानी के लिए लोग तरस रहे हैं और अधिकारियों की लापरवाही के चलते हजारों लीटर गंगा जल नाली में बह रहा है। कई सालों से चली आ रही समस्या को अधिकारियों ने संज्ञान में लेना भी जरूरी नहीं समझा। ऐसे में अधिकारियों की लापरवाही आम जनता को भुगतनी पड़ रही है। कई बार सड़क की शिकायत करने के बावजूद भी संबंधित अधिकारी व प्रशासनिक अधिकारियों ने मामले को संज्ञान तक में नहीं लिया। ऐसे में अधिकारियों को प्रतिदिन हो रहे हादसों को देखते हुए एक बड़े हादसे का इंतजार होता प्रतीत हो रहा है। सड़क के बीचों बीच हो रहा गड्ढा सबसे बड़े हादसे को दावत देता नजर आता है। सी न्यूज के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।